Welcome to all my dear students on my channel, my physics class by Sorob sir. συ वहेशक वहार। मैं यहार। समय है, तभीसि सुखर सवाइश्ता। शंकित मतरतीत देखा, संहाम इसक्रिफा सुखर स्वाइश सूपर यह खुता हे उसके जुद हएखा, उसमें आपको homeberg भी दिया हुआ था, आज जो मेरा target है, आज जो day to pay में आपको करना चाहता हूँ, यह chapter है, unit and measurement and dimensional analysis and error analysis, यह यह chapter में वो complete गम है, क्या unit, dimension, error analysis, ठीक, युनिट क्या है, dimension क्या होती है, measurement कैसे क्या होता है, error analysis क्या होता है, किस बार मेरोको मेरोको मेरो बेटा है, स अगर chapter से बात करें, तो एक question इस chapter से आपके jay means हो, चाहे need हो, आते ही आता है, jay means में और आपके need में, even though jay advance में इससे question आता ही, आता है, ठीक, question क्या आएगा, किस topic से आएगा, कुछ prediction इसका दिया जा सकता है, इस chapter में, ठीक, रहसे तो बोला जाए, तो chapter एक तरीके सब को verify करके देख लीजिए, अब चुबी क्या है, कि बही, jay means में, कई बार A B देखना को मिलता है, कि 4 option में, समर डाइमेंशन बराबरा है, सब कर लेके, लेकिन, maximum जगे ये काम करता है अपना, ठीक है, कुछ इसकी हागा की limitation भी है, तो इस chapter में, अपने को, जर्चाइद अप कर दो है आज का, crash force का, और 8 में जो है, का सार में crash force की अथा, आए मेटे, topic को start रखे है, देखने में, जो topic है, topic का जो नाम है, क्या नाम है topic का, topic का जो नाम है, unit, जो आज मैं में पर कुम्टीट गरना है, क्या नाम है, unit, dimensions, and, और, एक error analysis, errors analysis, त्रिमें, यह मेरे वो topic cover करना है, basically, अब मैं हर इसमें पात करना हूँ, इन short में इसको बिच्चो UDM भी बोल दिया जाता है, short में इसको UDM, unit, dimension, and measurement, measurement के unit क्या होगा, dimension क्या होगा, यह बात में लोगो इस topic में तबर करना है, तो देख हो, तबसे पहरी एक बात इस chapter में करूँ, तो चुकि यह crash course में लिए, dropper के स्टाड़ करेंगी, लेकिन अभी मैं आपको इसमान के चलूँगा, आपको कुछ basic चीज है, आती है, तो थोड़ा से speed up इन चीजों करते हुए, आपको आगे बढ़ाएंगी, तो समझे यह logic क्या है, मेरा scratch course में मोटे numerical solve करवाना है, जैसा प्रेपर में question आएगा, ठीक, पहली बात क्या है, physical quantity, physical quantity क्या चीज होती है basically, कि ऐसी कोई भी quantity, जिसको आप measure कर सकते हो, और जिसका use करके है, physics के laws को explain कर सकते है, ऐसी quantity को बोलते है, physical quantity, जैसके length हो गया, mass हो गया, time हो गया, इस सब physical quantity है मेरे पास, ठीक है, तो physical quantity क्या, ऐसी कोई भी quantity, जिसको आप measure कर सकते मेरे को पुला में करना है कि दो चार्ज पार्टिकल जो की रेस्ट में उनके बीच में लगने वाला एक्रोस्टेटिक फोर्स प्रेक्शन रिपल्शन क्या होगा है तो स्पोर्स की वारे में इंफॉर्मेशन आप तब पर दिस्टेंस का जानती है वह क्या हो अमने सुनिंगे चे बच्पन मोव इसके बेजरी करनी है इंढती ही तो बड़ी سंज्वच्छा और जाएगी है तो में जी क्या बोला मैंने कि जो डिस्टेंस पास दो चाहिए जो चाहिए Newton-Baba की gravitational law में f equal to minus g m1 m2 by r2 महीं लता दिया इसी तरह से हम calculation करते हुए कई सारे formula में जिन quantity का use करते है physical quantity तो मेरे पेटे आपको बात का समझ मैं ही कैसे को भी quantity जिसको हम major कर सकते है और जिनका use करते हुए physics के laws पर explain कर पाएंगे ऐसी quantity क्या पोलना पढ़ेगा आप बोलते नहीं वाई साब क्या पोलना पढ़ेगा physical quantity आगे बाद बढ़ाओ इसमें कोई doubt है गया आप आगे समझना तो physical quantity बाद समझ भाई अलगी जी अब एक चीज देनी physical quantity साब कितने type-tी हो सकती है जी physical quantity है यह chapter में कितने type-tी हो सकती है तो मेरे बेटे physical quantity को अलगत तरह से define किया राता है कैसे define करें तो physical quantity को सबसे परदे डिफाइन करते हैं जो बहुत basic है direction के basis पर direction के basis पर तो on the basis of direction वही direction की basis पर अलग देखें डायरेक्शन के basis पर physical quantity को दो बोले गए में भी दोख हो थी तीन है दो बोली गई कौन-कौनसी एक तो बोली गई मेरे बेटे सबस्क्राइब करें ने में बोले गई को जो बोले गई को अब्र दूसरी क्या वही पर ड़ी गई कर्ण दूसरी क्या बोले गई है अब देखेंगे एक वीडियो में इसको तो मैंने क्या बोला कि direction के basis प्रीडियो कोंटिटी इतनी होती है दो कौन-कौनसी भाई साब एक ह मतलब एसा Johnson कोई भी फिसी玩्टी जिसकी explanation के लिए आपको सर्फ मेगनीटुर्ट चाहिए म होई दो चैचा करेंड जी में इस मांनु quelle यह मघनिटूद का मेली है होता है जयसे मैने जोड़ा 5m, तो उटी सभी होती है, यह मंति में जोड़ा है, ऐक होती है उसकी unit, तो मैने क्या पोला? कि इसको ऐसी ऐसी quantity जिसको explain करने के लिए जिसके complete explanation के लिए उसको क्या से क्या है, जिसके total explanation के लिए अब यह होगी मेरे पास जिसमान के चलो, density, mass upon volume, solar quantity है, अगले होती ही vector physical quantity, vector quantity के होती है, साब vector quantity के मता होता है, ऐसी कोई physical quantity जिसको समझाने के लिए, उसके magnitude की भी आप सकता पड़े, और direction की भी आप सकता पड़े, ऐसी कोई physical quantity जिसको explain करने ही के लिए, magnitude की भी आप requirement हो, और direction क requirement हो, तो ऐसी physical quantity हो क्या मुलते है, vector physical quantity जैसे displacement, displacement क्या मतलब क्या होता है, shortcut, shortcut मतलब initial point से final point को direct जोड दे, initial point से final point को arrow कर दे, तो arrow को क्या सो करेगा, vector quantity यह जिए और direction को सो करेगा, जैसे मांद के चलो, आपको, for example, Delhi से Mumbai की तरफ जाना है था पड़े direction fixer उसके लिए, आपको quota स वालियर की तरफ हाना है, direction fixer उसके लिए, असा नहीं है कि आप trainer बैटगे, किसी भी trainer बैटगे, आपको quota से वालियर पहुंचा देगी है, वालियर से Delhi पहुंचा देगी है, Delhi से भाइसा आपको कहीं पहुंचा देगी, ऐसा नहीं उसके ticket देना परता है, direction पर हुट के train जात मैंने बोला, एक दोस्त के रेखा दो, इनना के वेटा तु दिल्ली चला गया, क्या बोला, दिल्ली चला गया, ठीक है, तु नहीं टिकेट ले लियर का, तु नहीं जाता information उस दिल्ली नहीं, तु पहुंच गया Delhi, railway station, माना करिदत निया मुद्दीन पर जाके उतर गया, अ मैं रात का चलाओं, वो फोन किया, कि मैं यह तु खाएं, मैं Delhi आ चलाओं, उसने बोला, Delhi मही तो हो, अरे तु नहीं पूचा भी तेरे घर खाएं, Delhi मही तो है, अरे बेपकूप आती नो, गवाली एर से रात पर चलके Delhi आ लिया, तु घर ही बता रहा, अरे सही तो बता रह बई यह तु सोच, अब में चीज क्या, बेफकूप बो नहीं था, बेफकूप आप थे, कारण क्यों, यूगि आपने इंफ्वर्मेशन पुरी नहीं नहीं, आपने एक चीज तो पता कर ली के Delhi में, यानि आपको वालिये से Delhi तक की तो लोकेशन वालम चल ली होगी, आप बूसरी देन कटिकेट ली आपकेशन वालिये, अब अपस ओपी वर ऐसे दोस्तों के माय अजाल में दवारा फसा ली, क्या बात मेरे समझे में आ रही है, यानि वेक्टर वांडिटी क्या होता है, ऐसी कोई फिजिकल वांडिटी जिसके इस्पलिवेशन करने के लिए हमें वेक्रद को चाहिए, चाहिए डियर tu क्टर इस वांडिटी क्या बोलते हैं, वेक्तर फिजिकल, वांडिटी, वांडिटी, इस्पलेशमेंट हो गया, में बूह में धुशार हो सेटे, एक आइटम करने भूता है, जिसे बोलते हैं, टेंसर. टेंसर का मतलब का मतलब क्या ह हमें नहीं मालू सर, टेंसर का मीनिंग क्या होता है, ऐसी कोई भी फिजिकल कॉंटिटी, जो ना तो इसकेलर है, ना वेक्टर है, तो टेंसर बोलेंगे उसको, सर इसकेलर नहीं है, आप बोलेंगे वेक्टर भी नहीं है, ऐसा कैसे हो सकता है, सर या तो magnitude चाहिए होगे, या magnitude इसकेलर चाहिए होगे, इनमें से ऐसा कैसे हो सकता है, तो मेरी बास चुछना, ऐसी कोई चीज, जैसे मांगे चले, इसका अच्छा एक्जाम्पल है, मुमेंट फिजिकल कॉंटिटी, सर क्यों, ये स्केलर नहीं है, इसकेलर इसलिए नहीं है, जैसे रोटेंग चेप्टर पढ़ाँगो, तो बताऊगो, तो पढ़के के आया हुआ है, वैसे, अगर तु जैई-मेंस वीट के पढ़ने रहा है, तो आपने इतनी तो पढ़ाई की हुगी है, तो देखो, मुमेंट फिजिक लेलो, डिस्क का एक्स-वाई प्लें में, डिस्क का खुरी एक्सिस के अगर आपको नहीं मालूम, तो उसको एक बाइस करिए, और जो आगे वीडियो हैने वाला रोटेशन का, उसको इमान दार से देखिएगा, तो मैंने क्या बोला, कि हमने क्या बोला, कि मुमेंट फिजिकल कॉंटिटी है, जैसे तो नहीं एक्सिस को बदला, तो मुमेंट फ से बदल नहीं थी, डायरेक्शन पर फाली सब्रेट कर रहा है, यानि इसके लिए अगर होता, तो सारी ही सारी एक्सिस को आप सेम वैल्यू देता, लेकिन नहीं देता, अगर नहीं देता, यानि इसके लिए तो नहीं है, अब बात करने वेक्टर को नहीं है, वेक्टर क्यो इन गोली कि नहीं कहले कि यानि तो anti clock wise हो या क्लॉक वाइगा तो anti clock wise वह वो हमाए तूप यह वह न अंसर देगा जसे मांशन Lenson रोड को तो अगर वीच मैं सो वमा रहा है अगर रोड को वीच मैं से वहा है तो जो moment of inertia की value anti clock wise में आती है वो ही moment of inertia की value clockwise में आती है इसे हो फेक्टर भी नीहा है यानि एस हो फैसिकल वह पिशनी कोांड़िटी also enfyne तो बीच में ट्रूल हमें प्शिक्ल कोणिटी जो ना तो यह वनटी द्या चाहती हमार्थ क्वणित एक प्षयक्र इन आप अपने को मतूल होते है तरह तरहर है कई मतड़वशाmist तो ना स्केलर ना वेक्टर तो तेंसर इतिवास होने पे, अगली बात करें बेखा, एक कुश्चन में आप से पूछना जाँगा है, तो हमने दो टैप के फिजिकल कॉणिटी के एक्स्टेमेशन देखा, कैसी कोई फिजिकल कॉणिटी जो इसके के डायरेक्शन के बेसिस पे कोई हो सकती है, एक मेर्टर और विजिकल के अगली बात करेंदेटेमेशन के बेसिलेशन थो जवाब देखा, जीस मान के जल्द, तेरे घर्वालों को, तीरे मादा पिता बंलेवाल तेरे ऌरो पिता को यहांनी तेरे घर्वालों को फार एगजम्पल एक कार रीदी है, ठ एक वार घर में दुख से पूछ लिया कि बेटा पर वो एक कार खरीदने जा रहे हैं तो एक अपना यह बता दे कि यह अब उन्हें बजट आमा रहा था पांच जाप का तो कार बता रहा है भाई साथ उनको एक करोड की तो पूछ आता है यह सब पूछ ली बेगा है भाई सा यह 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 भाई समझना कि तेरे घरवाले जो कार खरीदने गए तो उसे बाद पूछ लिया तो सलाम आगी ठीक है कि कौन सी ले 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 लेकिन एक बात बता क्या उनका कार खरीदना हंड्रेट परसंट तेरे उपर इपर रिपेंट करता है कि वाईसे तो मने कर देगा खरीद स्क płacet एंगी तो उनका कि हरीद तो और तो हिता में ढेले लाएंगी लेकिन कैसी सामान को तो आपके मतलत की 2 आपके तैं। पापा ने बोला हुआ अच्छा भी देता हूं तो लोगो बाइक उन्हें पोने पैसे तिरो कोई बाइक देलो आता हूं कहने समय जाविरा कि यहरं किसी सामान नों खरीदना चाहे वे । बेटे तो इस बात पकर हैं और पेडि़र्ट करतें यहां करतें करतेंट्ग् मेंसार और लिए कोशेश कर रहा हूं. इसका में किसमाजी में आया कि सर्फ दो टाइप की फिजिएल गॉंटिटी एसी उती डिपेंडेंसी के बैसेशन के लिए, अपनी मूल बुताओ सकता हूं के लिए, अपनी रिक्वाइरमेंट के लिए, अपने समझाने के लिए किसी दूसरे यह एए में था दियुक दिलीक किसी दूसरी कटिटिटी भीडना करती हो उसे पूलते हैं वह बर क्या बोग सते हैं कितनी होथ तो शाधी में तो कितने फेरे लेता है। तो मैंन तुरंट आ गया, वो साथ फेरे लेते हैं तो मुझे मालूप नहीं है क्या है। इसमें हुझे आ रहे हैं लेकिन पढ़ा ही फिजिस वाइसा हुप देंसे से लिए या थी इतनी स्पीड में। क्हा हुיע कि साथ है, या वो साथ होती है। लें साथ होती है, आप साथ होती है? और कि क्या थी यांट करती जैसे बहुते है? डिरायव धी फिसिंगल क्या पोलते है। Derived physical quantity, जैसे मैंने बोल मांस, तो मांस fundamental physical quantity वो साथ की टेबल है, कि आपका length ho गया, mass ho गया, time ho गया, electric current ho गया, luminous intensity ho गया, आपका amount of substance हो गया, जो कि mole है, कौनो कौन सी? length हो गया, mass हो गया, time हो गया, luminous intensity हो गया, temperature हो गया, amount of substance, mole हो गया, और कॉन सा है, और कॉन सा बचरा है पिठा? एक और कुई सा बचरा है, temperature, temperature हो गया, length, mass time, length, mass time, साथ हो बचरा है, वो दुम सोच कि देखना भई. तो मैंने क्या बोला कि साथ fundamental जो physical quantity होती है यह अपने explanation के उसे डिपंडी करती लेकिन दूसरे एक item होता है जो भी डिपंडी करता है उसे क्या बोले कि derived physical quantity नाम में समझ मैंने derived यहा डिरिवेशन से निकाली हुई है यानि कि 2-3 fundamental physical quantity के मिलन से कुछ जो product निकल के आया उसको क्य अब तो मैं चीज क्या कि ऐसे होई quantity जो fundamental physical quantity के product यानि उनके मिलन से कुछ निकल के product निकल के प्रोड़क्त है उसको को नहीं derived समझ में निया है ज्याज़े speed का formula बता में रो क्योंता है distance upon time distance का physical fundamental quantity time के fundamental physical quantity लेकिन speed का fundamental physical quantity है यह वह कॉम से derived physical quantity है यह अपने explanation की किसी दूसरे physical quantity पे depend करती हो fundamental physical quantity speed हो गया density हो गया और भी कैसारे example ऐसे ले सकते है भाई साथ यतनी बात के लिए रखया आगे बढ़ाएं फिर हमनों की आदफ क्या होती है कि एक के लोग शक्कर लेने गए मार्केट में या खुछ पोई भाने गए बजसा पोई की प्लेट लेंगे पोई की प्लेट लेंग तो डाली दे बाई भाई सो उसकी शाठी पर खढ़े रहेंगे थोड़े सो डाले वह बुरा आइटम डाले का उसमें खाना चालो कर दिया प्रसनी गुवर न चोड़ दे फ्रोकिसी मर्ची और डाल दे वेरो प्याज और डाल अब मालों प्याज बहुत मैंगे अगे अपन तो fundamental physical quantity तुमाम सारी टिराइट physical quantity देदी fundamental किसार उसने बोला कि थोड़ा जादा और ले तुँ आएसा तरो जादा किया दे तु और ले you are Indian so you take जादा अब जादा मतलब क्या तो दो physical quantity और बोलीगी जादा में जिनका नाम है supplementary physical quantity और सी supplementary physical quantity supplementary physical quantity में कौन सी आएगी एक आएगी plain angle को measure करेगी एक आएगी solid angle को measure करेगी plain angle यादी 2D फेकर, solid angle यादी 3D फेकर जैसे plain angle को measure करने के लिए कौन सी रिडियूस करें? Radian, सुना भी हो कभी जीवत में नहीं सुना तो अभी सुन लेगा और solid angle को measure कैसे करते इस रिडियूस है, तो तो supplementary physical quantity है, क्या आगे बार बढ़ाओ यह वो चीज़ें अभी तक मैंने जो मुह से बोली है, यह वो चीज़ें हैं जो कि बिल्कुत basic हैं शेक्टर का, अब भुषते हैं नई concept में यूणिट कि यह होती है, और यूणिट के होता है कि इस बात को जल्गा समझते हैं, तो खęान से समझने है यूणिट को नई चेंशह होती है, तो अभी हमते स्पोस्टर में सारी quantity सो क्हाँ पैसीarya करलेगे मेरे पास दो चीज़े होना चाहिए, एक होना चाहिए निमेरिकल वैल्यू और एक होना चाहिए मेरे पास यूनिट। मंभी न हय बोला आपसे किता जो पोचिश से लोटे पेच काम करना से एकली दूद दूद मंगाने आ क्योंतों 5 को लिए ठेटा की सिरी दूद एक ले बाद समझना आके हैं और इक ही समझने तकम ने ले टम के दूद की तर्म लेल्ट संक जूद दूद ll ऐसा तोड़ी करता है भाई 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 आपने कर उसको जिल्ला पेमेट दिया उसके आपसे दो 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 या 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 बेजर करके लेगा आपको तो ही समझना क्या होना किया किसी फजील कॉंटिटीव रिप्रेजेंट कैसे कर होगे वही एक नुमेरिकल वैल्यग तर यह उसकी कहा नुमेरिकल वैल्यू और यूनिट कह जा तर आप मुआँ पांच केजी वैल्यू मिशिन टाता है लिप sighs।र तर्फ पांच का यह वैल्यू और यूनिट है पहलि प स Sign лож का भांधिची यह इसमें फॉनिड चीनिक देखनाह किसी में जालो एक सिस्टम से दूसरे सिजिवल कॉंडिटी बंकष्ड गरतें जासा समॉझे से सीजिवल क्होंटिटी नहीं करतें समाझेड दूसरे सिस्टम से क्वर्य आपसे क्वर्या होते हैं तो लिए और से ैसिवर क्या होते है तो सम tare reduction जाने या से समझत आज दाएगा n1 even is equal to n2yutu इससे आगा बार शमयज नहीं अभी तो n1 is equal to n2yutu या या यह बोलती है यह जा शबती है इसterror तो यह घ मरने खुँओ सब्सक्ता करें दो सब्सक्तार कहारां कि include 1 kg में फितने graham होते है, सब 1 kg में करम होते हैं पता निसा में रब एक किलो मीटर में कितने मीटर होते हैं सब्सक्राइब है अब यह तुछ यार है तभी वीडियो देख रहा है आगे समझने बातो तो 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 टियो श्याइब है तो तो एक कईवार चुना वह लेगा इन खास बात क्या है स Richmond संकारोनुद्ध केजिया उपार चोती उनिट हम सर्द प्रहें लोडा-कीजिर क्लॉमें इन ऐसे से 허म बादनुद्ध केजिया मेर्ट कि प्रहें इन वहरेति है अहीं है अदु N is inversely proportional to N या ये बोल दे N is inversely proportional to N या ये बोल दे U is inversely proportional to है इसका मतलाब अगर numerical value बढ़ी होगी तो unit चोटी रही होगी और अगर numerical unit बढ़ी होगी तो C numerical value चोटी रही हो की क्या मेरे पेटे इतनी वार समझ में आरी है मैंने क्या बोलाइस मैं कि one case 1000 g किसी little quantity नो रिपले के लिए क्या का चाहिए, numerical value चाहिए, numerical value चाहिए मेरे को, बड़ी numerical value चोटी unit के होती है, और बड़ी unit, चोटी numerical value के साथ में आती है, किती बात के लिए है, आगे बड़े, अब अगली बार समझ, एक शबत जो था magnitude, magnitude का मत्दव समझना चिया होता, magnitude जो word है, जैसे मैंने मु लिखा, इसको एक साथ मिलाकि क्या बोलते है, जैसे मैं लिखा 5 km, तो 5 km ही क्या है, 5 km किस का, इस नुद का, जैसे मैंने के किसी particular displacement किया, 2 m i cap, गड़ मतला किます आपका है मिया इसा नहीं है को मिठा कर दिरिक्षं आपका है ऐसा मतला मोइस कितरफ है कि मैंने बुले है सबस्ता ही ah इसलिए आएक लगा हुआ है और 2-meter का उसमा magnitude है यानि 2-meter का short-trade distance मेरे पास है बले बलेकर पड़ा इसमें 5-meter का तो short-trade मेरे पास 2-meter का है for example बोला मैंने इसमें 5-meter क्लो-meter क्या है एक magnitude है इस चीज़ना magnitude है जो भी measurement कर ले उस चीज़ना magnitude है आगे बड़े मैंने कर दो समझना है क्या जी समझित गए आउट तो आगे अगे समझיתי लाद यह बोली सी यह तो बात हो गए फजिकल पॉड़ी की के इस पॉड़िटी के रिप्रजेंटेशन की अगली बात कर लेते हैं यूनिट की यूनिट क्या चाहिज होती है तरिक है चकर लेकिये आजाना जब्धों कोचर के लिए चेहाना और स्थ्वातिय म्यालाय मैं तो SMITH enfrentaking कोचिंग से बैट आये एक वड़ारे काम करना क्या अब आदा सब्बासित को अजेक है तो इच आखिक कि चेहती है यहा शक्कर दे लिए असने दुर्सरा है किस्टी कटद वलो नल और भुशिर को किसी भी कॉइनिटी को मेजर करने के लिए ही कॉंपलिट को सो करना चाहते हैं अगर हम किसी भी कौंटिटी को मेजर करते समय हैं अगर HOLY को क्वा νम सो करना चाहते हैं तो क्या लेगा प्रता है उसमा है व्मै인을खी हां जारिए को के सक्षिए अपीजिएञिन का कि मुछनमेट कॉंप्ली इव इन के समय है कि स्षओ सब चाहिए तो यह वह बोलेगा तो यह वह बोलेगा तो वह बोलेगा तो वही होना चीजा है एक आदमी बोला है थीक है अम यह के लिए लिए लगए है अभी आप वीडियो देख रहे हो आई टी जेई और नीट के लिए आपको बाई दो मौलूम चला के यूट इतनी स्वड्च बना गी है यहां बना चाहिए यह समझ मैं आगे बाद तो हमने की का फिसली का होती है कितने टाइक की होती है, तो उनसा आइटम देखा उसमें, उसके बाद अपने युनिट की जब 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 ही, फिजिकल कॉंटिटी के रिप्रेजेंटेशन को देखा, अब पात करेंगे कि हमारे पास डाइमेंशन क्या है, और डाइमेंशनल एनलेसिस कैसे किया जाता है, तो एक चीज बहुत घ्यान से देखना, दिलो मैं ब्यूक्त बहुत चारॐन-चारौन को सबनाज, Fundamental physical quantity होती है, क्या होती है, ओर भाई, Fundamental physical quantity, क्यतनी होती है, कुरिंख बोल़ा ता साथ होती है, जब बाई, एक तो होती है, मास लेंद्ध मास लेंद्ध टाइम मास होती है मास को भई अगर देखा जाए तो मास मेरे पास मास को रिप्रजेंट कैसे करते हैं मास को एम से रिप्रजेंट करते हैं तोड़ी ज़गे समय से दाइमेंशन में अगर दाइमेंशन अनलिसिस करना है को स्वानिटी के रिप्रेंटेशन को इस वार ब्रैकेट में डाल लेंगे, यानि आपको डाइमेशन अनलेसिस कर दिया आपने उसका, ठीक है, अब लेंथ को L से शो कर देंगे, इस तरह से, टाइम को सो कैसे कर देंगे, तीसरे शो कर देंगे, भाई सब, चल, अगरी बात द लोगिया, second होती तो ऐसय औस सी भी लेख सकता है, तो mass होगया, length होगया, time होगया, और हैं को से होति है, electric current होती है, electric current हो इसे हो करेगा, A से हो करते है, Mp%. जैसे एखसे हो कियागा, A whiskey को अचतल को है, A, just recordings the music. इसको तो सब्सक्राइस कर लिए, तेम्प्राइ Bean निमेटे सो भुष करते चि क्च्छा नुट गी सकता है, स्वसक्राइशे नुट का फ्लाइज है, तो ज sitzt IR कर देंपॉर्स限 लिए मोल से ही रिप्रेजेंट करते हैं जो काम भी हो जाएगा वा जैसे हो चैमिस्ट्री के यूजगा है लुमिनियस इंसिटेंसिटी के होगी ही कैंडला तो यह सारा रिप्रेजेंटेशन है इस बार्ट में एक चीज़ देखना को यह यह यूनेट है अभी दर यह नहीं बताएं, डाइमेंशन क्या छीज़ होती है तो डाइमेंशन को उसे एक तरिक मतारों तो स्मझे उससे तरो डाइमेंशन की कानी एक बार में समझे में आय जाएगी टुमित्रेक हापको बजा रहा हूँ इस च्रिक को समझी हो तो इस्टृक से धिरोड एग्मेंशिन की समझी में आना देखी, एक बार में, देखने बिटा, ताइमेजर जूब जूब क्या होगा, कोचिंग में धिरोग क्या मिलति है, बीपीपीच, यह मिलति है बहुर भाई, बीपीपीच मिलति है, समझते हैं और kohannburg taught इस समझने हुँ मतलब है daily-practiceull HIส का मीनिंग क्या है दी का मीनिंग है इस्ट का मीनिंग वो है बही I power और 8P का मीनिंग है physical quantity Callan किसी भी physical quantity के उपर फिजिकल कॉंटिटी को समझा ते समय, जो pay पावर रेज की जाती है किसके ऊपर जो पावर हम रेज करते हैं किसके ऊपर फिजिकल कॉंटिटी के ऊपर उस पावर कोई क्या बोलते है इसका मतलब कि दैमेंशन क्या है सर दैमेंशन फिजिकल कॉंटिटी यह घ्याद तो अदेकर को मांतिटी स्बद्र होगेंशन इसका में बात थोड़ी के कम समझ बाई क receiving समझ जैसे एसे रेख क्या ऑ देना जैसे माम ओने मिल्ट को मालूम है, मेरे को area का बलता, area favorite बलता, तो area favorite होता है meter square, यह meter के stitch की ini representation डाय यह meter की डायं को representation था, जैसे मंतल volume के बलता, volume, volume data के का होती है, meter cube, अब एक चीज लुंड, यह meter के stitch का representation है length था, अरे meter के stitch का representation है struggle अब एक चीज़ देखें, तो ये length क्या था, physical quantity था, अब जिए physical quantity था, तो उसकी उतुर पितनी power चगाई थून है, दो, तो दो ही क्या है इसका, area का dimension क्या है, दो, area में भी किसका dimension है, length का dimension है, अगरी बाद, volume, volume की, unit का होती, meter क्यों, तो इसमें power क्तनी है, physical quantity कौन सी, length, length क्यो मेरे पास, speed, speed क्या होता है, distance upon time, यही उसकी unit क्या होती है, meter per second, अगर meter में देखो इस चीज़, तो meter का इसमें, पूरी speed को सम्झा लेंगे लिए, जो meter का dimension है, क्या कुछ नहीं तो 1, अब सबका माले के, कुछ नहीं तो 1, और second का भी dimension 1, लेकिन denominator में, में में स्वाशा भी न इस मानके चल, तेरी शादी होई, अब इसी समझ, आप जब गरवाले जुड़े, तो कहीं साथे इसकिज़ वे जड़े, सब क्या रबता है, वैसम शादी हमारी वज़य से होई है, कैसे हमने शादी में यह किया, तो शादी होई, एक आदी गोले, वैसम नहीं विश्क ने क कि यह को बोलागा यह कियां पीसली शादी में कहने का मतलब क्या हुआ कि एक शादी is the contribution of कैसारे लोग एक शादी इस दर पाटा पर तु क्या सूचता है शादी बैसा मिया में भी गेम है कि शादी हो पाई क्या कि उपाई सब्य हो थे कि शादी हो क्या कर रहे है बखाए यहां याई सब्यों कि आपते हैं एक शादी इस proposition कांटिटी थे है मैंने कः बहलः कि आब हुआ है It is also the contribution of कैसारी physical fundamental quantity, कौन-कौन सिदेंग और थाइम So, किसका कितना contribution, वो सो करता है dimension What is the amount of contribution is called dimension Amount of contribution is called dimension यह contribution किस में होगा, contribution quantity को बनाने में होगा यानि किसी भी direct physical quantity को, किसी भी direct physical quantity को बनाने के लिए कितनी fundamental physical quantity का योगदान लगा, जैसे power 2 है यानि double बार लगा, यानि 3 है, तिन बार लगा यानि amount of contribution, which is given by the fundamental physical quantity to make any direct fundamental, direct physical quantity, is called the dimension यह बात कि लिए है बेटा, सब dimension भी सीख लिया कि dimension सीख लिया, तो dimension formula को भी सीख लेते है कमने है, unit सीख लिए dimension सीख लिया, dimension formula को सीख लेते है तो क्या बात समझगा है, कि किसी physical quantity के लिए तुप पावर रेस करेगा उसी क्या बलेंगे, उसकी dimension, यह स्पीड में dimension क्या है, length कि 1 टाइम भी कितनी है, 1 आगे बड़ा अब बात करते है, dimension formula को लेके अंको बढ़ाई हो, जिन बच्चों को नहीं आती है, उसको बच्ची घ्रम से देखें, जिन बच्चों की चीज़ें ऐसा लग रहा है, बहुत एज़ी है अगर आपने इस वीडियो को कॉम्टिट अची तरह से देख लिया, तो यह मांगे जिन आपको जोटने माला किसी तरही करेगा, किस चेप्टर के देखाएंगा ऐसे सारे चेप्टरों में आपसे बोलना हूँ, चेप्टर बहुत इसी है, आपको लगता है एक पोर्शन याता है तो आगे का पोर्शन देख लीजिए, तो आगे समझेज में, क्या बोला गया, जैसे मांस है, तो मांस का डाइमेंशनल डिप्रजेंटेशन क्या बताइता अगर मैंने बोला के मेरे पास एरिया, तो एरिया की उनित क्या होती है, साब, मीटर स्वार होती है, और ये मीतर तो लेंथ है, अगर लेंथ है, तो ये, और का स्वार होजाएता, अगर मैंने बोला के वालेम, तो दूम का डमेंशनल формul mechanized निमेंशनल formularly वालेlica, तो ये कि और को लागी क्या लें आगे density जैसे density तो density क्या होता है density होता है mass upon volume density क्या होता है mass upon volume तो mass को कैसे भी प्रेजेंट करते हैं मेरे बेटे m और volume को कैसे भी प्रेजेंट करते हैं अभी तो देखा तो इसको कैसे लिख सकते हैं मैं m और l की पावर माइनस थ्री वाट सब्सक्राइब देटी का मैं एलगी फार माइनस थी रहेगा वही अलग एरे बुला के मेरे को इस पीड जा बनादे है यह विलोसिंदी का मता बना दे तो कि इस्टेंस की उरी विलिटी का होती है इस तरहा इस distance unit or displacement unit भी या वती unit भी हो ती मीटर नो थी time के लिए पर है वही time की सुंदर सी definition के हो सकती कभी सोच है एक बार सोच नो comment section बताना लेकि time की पूर संसार न सबसे best definition जो है मुझे ऐसा लगता है तो time की best definition है कि time वो है जो भडी बताती है उपर सबस्क्राइबें थे सब्सक्राइब तो चैनल डिस्प्लाइमेंट एक होई मीटर, तो मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड हो जाएगा, यानि मीटर तो लेंग की विट है, तो यह क्या हो जाएगा मिरे मिटर, विर्टी माइनश बर ! कुछ ऐसे डैमेसीन फॉर्म टार्म फॉर्म ने हैं, तो यानि पिरू सेकंड हो कुछ ऐसे डायमेशन फॉर्म प्र सेकंड होते हैं, आप की बार वर की व्लशन ने केंड होते हैं,it मीट कआएंड हो ने लिएग यह यानित पिरॉर्म जाहिएं, Ό фильм Acceleration, काइक आ देखू पीटा, Acceleration में और तोめटर्रचे का स्क्राइड का स्क्राइब तो टाइम का t-square, तो जहार ये तो होगिया, lt-2, तो velocity कैसा बज़ना है, velocity बोलना प्रहें, तो velocity का होगिया, lt-1, acceleration के होगिया, lt-1, acceleration तो lt-2 होगिया, acceleration के होगिया, lt-2, अगला देखें, force, force, वो इनका बोलना है, force, तो force का अगर देखेंगे, तो force क्या हो जाएगा, force को होता है, mass into acceleration, force क्या होता है, mass into acceleration, यानि mass unit तो होती है, kg, acceleration की होती है, meter per second square, तो डाइमिसर समूला पिखेंगे, तो क्या हो जाएगा, सब मास का तो हो जाएगा, m, length हो जाएगा, l, time उपर आएगा, 3 हो जाएगा, t-2, mlt-2, याद रखियो, वही, क् अब जाएगा, m, length, to it, तो mass का होता है, acceleration के, l, t-2, mlt-2, जाएगा, force, अब भी, हमने, speed देखिया, acceleration देखिया, density देखिया, momentum, अब क्या देखिया, linear momentum, momentum क्या चीज़ होती है, बाई सब, अब देखिया, momentum, linear momentum की, अगर मैं बात कर लो, तो, momentum क्या होता है, there is a vector quantity, dimension formula को फर्क सब्सक्राइब, speed होचा velocity, scale होचा vector, dimension formula, same रहेगा, तो, t equals to m and 2, एक बात के जवाप देखिया, momentum क्या चीज़ होती है, sir, momentum क्या होता है, तुम उस्पोन ही मालो, अरे momentum क्या है, तुम उस्पोन ही मालो, आप बता दो sir, to momentum होता सुन, कि momentum एक ऐसा parameter है, जो किसी object के द्वारा की मेजर करता है, कहने का उतला कि जिस तरह से, दूद किस में लीटर में मेजर कर सकते है, यह को लीटर में मेजर कर सकता है, केजी में मेजर कर सकता है, हालो को केजी मेजर करेगा, शक्कर हो केजी मेजर कर सकता है, ऐसी किसी object में जो motion किया, उसको कैसे मेजर करेगा, मेरे कर सकता है and it is a parameter which is used to measure the amount of motion executed by any object मैं इंग्लेस पड़ोई जारा इस्टन होंग है भाई साथ रोल में आतो नहीं है फिर ठीक है भाई आयम आयम जाएं इस तरह से इंग्लेस अगर सिंगन तो ing लगा दो पीछे किसी भी चाब दो ing लगा दो I am पढ़ें सो यू आर था एक्सपर्टे इंगे लिए च्पिटें प्या कर रहा हूं आगे समझे साथ तो momentum equals to m2, mass into velocity तो भाई साथ mass का तो होता है kg तो m, and velocity का तो lt minus 1 होता है साथ तो m lt minus 1, mass into velocity m lt minus 1 हो जाएगा ये किसका होगा? linear momentum का, speed acceleration velocity, linear momentum का देखा, force का देख लिया अब देखते हैं work का, अब किसका देखें work, तो work क्या चील होती है बिटे, work work ये दरोड कर लिया, work होता है force into displacement, work क्या होता है force into displacement तो देख मेरे बिटे work का, अलब work देखें, ये energy देखें तो kinetic energy ball, potential energy ball, तो wicep energy ball, तो कोई इसी की energy ball और work ball, ठीक है इसका dimension formula सेम हो, आख सबको work and energy और dimension formula सेम होता है, pressure और stress का dimension formula सेम होता है कई साथ जीनों dimensionless quantity होती है, क्याली जिसका प्रपी dimension नहीं, dimensionless quantity तो एक चीज़ देखें, work और energy का dimension formula देखें, तो work क्या होता है, तो work तो होता है force into displacement work क्या होता है force into displacement, वैसे तो work का meaning हो चोटी बात है लेकिन मोटी बात है, तो क्या बोला है? बीकिन हाल वाल के लिए कि धिसे जए तो क्या हुदा है? तो क्या होदा है? मेंटम हो गया गया मिल्यक्तिन इस तरह से वर्का भी यहाँ दोना चाहिए ये सन मेरे होता है残 हमस्तों आपनी थिख तो हम थीखा आघेकं आगे देखिए मेरे लूते है आगे बन क्या सकथा है अग्या निटे मेरे चाहता हुट्हमगा सूस्ति क्ब्ब adesso लूए पवpark किया है उतना यादव मां ज्यादा है पड़ पर दूछ रेट का मतलब कर दोबीत हुं गोथे रेट का मतलब सौरु पैसे जाती है, सौरुपैसर यह वे थाया है, मॉटर मुटर उसकता हुए, गह पीस फाइसा यह था मिले ईपटेए हुए। specific subject में लें तो क्या संदियागा divided by mass specific कि कुछ exception को स्कोड़ दिया जाए specific कर भी नहीं क्या होता है divided by mass gradient का मतलब divided by distance यह ज़रा से सारी कुछ specific words होते है आगे देखें farmer होता है work upon time अब यह सब बर का पर यह मिखा हुआ dimension यानी MLT-2 upon time के हो जाए रफ्टी ऊपर ले जाएगा तो क्या मिलेगा मैटा MLT-3 यह किसका मिले जाएगा अगे प्रेशर पावर के बाद है pressure तो pressure समझ बाइब बाइब प्रेशर क्या होता है pressure तो बन बीरा मेरा ज़रम से लॉगदान है बैठे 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 आप तो pressure नहीं बनता हमिसे दवाई लेकिंपर दिये मेरे को pressure क्या होता है force per unit area तो forcer क्या होता है बाइब पाईशा MLT-2 अपन एरिया का तो L2, अरे ये तो शमाशन हो गया तो ये क्या मिल गया, ये मिल गया है पेरेको ML-1 और T-2, ML-1 T-2, ये किसकार गया Pressure, इसकार गया Pressure, एक ची समझना, अगर तु Stress का निकालेगा, Stress, एक वर रिस्ट्रेस Stress का Dimension Formula क्या होगा, ये ही होगा पर काम के Dimension Formula करा रहा हूं पर काम के Dimension Formula करा रहा हूं Stress का Dimension Formula क्या होगा, तो Stress and Pressure में अंतर क्या होता है Stress and Pressure में अंतर क्या होता है Stress कौन सा फोर्स है, और Pressure कौन सा फोर्स है, जो किसी निया आप लगता है में कमेंट सेक्षर में बताईए, नहीं तो चैटर लाक शिर्दी पढ़ाएंगे, उसे में आप बताऊंगा, कि what is the basic difference between stress and pressure, what is the basic difference between stress and pressure, कि अपमें को इस दाइमेंशन फंपे जोंगारे क्राम केते हैं, वो देखे, आगे बने, हम नए concept की तब जाएंगे, कुछ इंपोर्टन बार में डाइमेंशन को लेगे, जो करने हैं, concept सीखना है, वो सुने, यह सुने, आप नोट करे, मैं बोलूँगा, आप नोट करिएगा, ठीक, पहली बार, मैं कुछ statement आपको बता रहा हूं, उन statement के basis में हम सारे डाइमेंशन के utilization को सीख लेगे, पहली बार सीखने, शादी संबंदों की बात बराबरी वालों में होती है मैं आपको जो लॉजिक बतावना हो वो लॉजिक समझेगा शादी संबंदों की बात किसमें होती है बराबरी वालों में लेकिन अफियार कहीं भी हो सकता है इस बात को समझना concept अब इसका मतलब सर्फ क्या समय है actual में concept यह है कि addition and subtraction are possible of physical quantity का addition and subtraction addition and subtraction of physical quantity are only possible if they are similar कैने का मतलब यह हुआ कि only similar physical quantities can be added and subtracted but multiplication and division can be done in variety of physical quantity or different physical quantity so it doesn't matter what physical quantity is taken in numerator or denominator or multiplication so what does it mean it means that हमने बोला जैसे मांचल एक physical quantity A है और एक physical quantity B है दो physical quantity A है और एक physical quantity B है अगर मान के चलो मेरे को इसमें addition करना है तो यह तम ही possible होगा जो dimension इसका हो वो ही dimension इसका होगा यानि जब दोनों के dimension similar होगे similar dimension होगे यानि velocity से velocity ही add होगी length से mass add नहीं होगा mass से mass add होगा length से length add होगा और time से time add होगा ठीक है होगी अगली बात अगर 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 मेरे को A into B करना है so it is possible अगर यह same physical quantity होगी बराई नहीं है different physical quantity होगी बराई नहीं है बैस अगर जैसे यह चलेगा ठीक है यह पहला concept नहीं होगा है different physical quantity migration बर्शफर्शन नहीं कर सकते हो लेकिन division multiplication किया जा सकता है आगे बड़े अगली बात देखो जैसे मांगे चलो भाई ऐसे जैसे मांगे चलो कि कुछ मांगे नहीं चलो सिरी गाम की बात पर आते है यह बोला लिया कि जो अगर तुम नहीं क्या कि length को मीटर में मेजर किया length को centimeter मेजर किया length को किसी मेजर किया length को फोटर में मेजर किया length को इसे मेजर किया length को किसी arbitrary unit measurement मेजर किया सारे measurement की scale पर आगर आप देखा होगे length का unit बदा जाए जिसकी numerical unit change हो सकती है बड़ी छोटी हो सकती कोगी नुमेरिकल वारु इसली फॉर्मूला होती है वो यूनेट के मददने से नहीं बदब सकता तो पते हैं लाकिल यूनेट मेल मेंजरमेंट में बडेखो गएका usi में वाप तो मेंजर करो किसी की सिस्टम में में मेजर करो, ताइमेशन कामना सिमिलर रहेगा, आगला लोजिक 5, तीसरो लोजिक देखें, जैसे मानगे चलो, कोई भी मेरे पास exponential function है, trigonometric function है, inverse trigonometric function है, logarithmic function है, ऐसे देखो, जैसे मानगे चलो, मेरे पास sin x function है, या exponential e की power x function है, या log x कोई logarithmic function है, या मेरे पास कोई inverse trigonometric function है, या कोई constant number है, 1, 2, 3, and so, and so, and so, या कोई ratio है, पेरे पास, 1 by 2, या 5 पेरे पास है, इस तरीके से, ठेक है 5, ये सारे जो number आपको लिखाई कर रहे है, ये सबी कैसे होते है, all are dimensionless, all are dimensionless, all are dimensionless, dimensionless का मतलब किया होता है, यंका धाकोई dimension नहीं, यका कोई dimension, नहीं है, यबकोई dimension नहीं, तो M0, L0, T0, ऑनी physical quantity होता, पावर होता, ये dimensionlessless, उसका उसकी उसका utilization कैसे किया जाए, इसना utilization isterसे क्या जाए, वो है is, dimensionlessless, यह logission मतलब मा आए, आवे ले हो, बारे, बारे, एक वाग-वागू तो एक बार कूछा की एक सी ऐता क्वाई इंटियुक्स हो लोग का कोई सी function हो, क्योंगे लोग रिफ में function कैसा dimensionless, इसको dimensionless उंदर क्या बना सकता हूं मैं, जब इसका dimensionless नोग रिफ इसका हो, तब इसका dimensionless नोग रिफ इसका हो, उसका रैसी प्रोपल इसका हो जाए, क्यानेगे मतलब के dimension of A must be equal to dimension of 1 upon B dimension of A बराबर हो जाए, 1 upon dimension of B के, यह हो जाए, तो आपका यह पूरा function log रहे, तो पूरा function कैसा हो जाए, dimensionless, आगे दे, अगर मान के चल्चल इसके अलावा मेरे पास E की power X है, तो dimensionless है, तो इसी तरह से इसके हो जाए, E की power A into B, अगर मान के चल्चल मेरे को तो dimensionless मनाना है, फ्र तो dimension Y का हो, उसका inverse dimension किसका हो, B का, यानि, dimension of A must be reciprocal of dimension of B, इसे तरह से करमें, E की power A, Y, B में देती होंगा, तो यह कब possible होगा, तो A का dimension of B का dimension कैसा हो जाए, बराबर, तो dimension of A equal to dimension of A हो जाएगा, तो यह बराबर हो जाएगा, तो इसे मान के चल्चल ए, छोड़ी सी radioactive data equation देखे जोग यह modern statistics में, nuclear part में, यानि, Nt equals to N0 E की power minus lambda t, यह कोशी भी हो सकता है, मान दे चलो कोई equation हो, आपको और नहीं, मान कोई बार में, आपके लिए भाई सा भी खेल दित लो हो जाए बार है, तो यह modern statistics का part है, तो इक है समझे, मान दे चलो, यह मेरे पास time हो, मान दे चलो, य अगर रोगो dimensionless ये dimension लगता हो सकता है जब ये की power A into B type था जोसका dimension रोगो रेसे प्रोकलेश चाहो और जोसका dimension